Hello and welcome students. तो आज हम जो टू मिनट सीरीज़ है उसके अंदर पढ़ेंगे consolidated sinking fund के बारे में। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने ये पूछा भी था कि consolidated sinking fund क्या होता है, तो आज हम देखेंगे। आपने ये सुना होगा कि बहुत सारी स्टेट्स ऐसी हैं जहाँ पे जब एक गवर्नमेंट आती है वो बोलती है कि भाई हमारे पास पैसे नहीं है। क्यों नहीं है? पिछली गवर्नमेंट ने बहुत सारा लोन लिया था और वो चुकाया नहीं और हमारे पास अब कुछ ना ही लोन पे रीपे करने के लिए पैसे हैं और ना ही कोई और काम करने के लिए पैसे हैं। इसी के लिए ये है sinking fund. होता क्या है कि मान लो सपोज करो यहाँ पे एक ए स्टेट है, इसने बॉन्ड इशू कर दिए, ठीक है, या अब रिटर्न में इसको पैसा मिला, ठीक है, लेकिन ये तो चुकाना भी तो है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मान लो इसने कुछ नहीं किया तो पाँच साल निकल गए, दस साल निकल गए, उसके बाद जब पैसा इतना सारा देना है, सपोज करो कोई और गवर्नमेंट आ गई, अब वो बोलेगी इसने किया था, तो बर्डन बढ़ता जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे इन्होंने एक अलग से fund बना दिया। इन्होंने बोला कि मान लो यहाँ पे हंड्रेड करोड़ के बॉन्ड थे, ठीक है, तो यहाँ पे हंड्रेड करोड़ का कुछ अमाउंट इस जो fund है इसके अंदर हर साल डालते रहना है आपने, ठीक है। सपोज करो पाँच करोड़, वैसे वन टू थ्री परसेंट होता है, तो सपोज कर लो पाँच करोड़, पाँच करोड़ उसने उठा के इसके अंदर एक साल का डाल दिया, तो दस साल के बाद ये हो गया आपका पचास करोड़। अब उसने पैसा देना है हंड्रेड है प्लस इंटरेस्ट भी जो भी उसका अमाउंट होगी, लेकिन फिफ्टी करोड़ तो हमारे, हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है। तो इट मीन्स कि अब गवर्नमेंट के ऊपर कम बर्डन पड़ेगा एज कंपेयर टू प्रीवियस। तो यही कंसेप्ट है sinking fund का, ठीक है जी। तो अभी जैसे कोविड के टाइम पे ऊपर बहुत सारी स्टेट्स को आरबीआई ने अलाउ भी किया था कि ठीक है आप consolidated sinking fund से थोड़ा थोड़ा पैसा ले लो, क्योंकि आपको पता है कोविड का टाइम था, ठीक है। तो लेकिन स्टेट ने और डिमांड की थी ज़्यादा शेयर की, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये फिक्स्ड अमाउंट है जो रेगुलर इंटरवल के ऊपर डिपॉजिट की जाती है, जो हमने अभी पढ़ा है, ठीक है। उसके बाद बैकग्राउंड देख लेते हैं। टेंथ फाइनेंस कमीशन ने बोला, इसको प्रपोज किया, देन ग्यारह स्टेट्स ने स्टार्ट किया, देन ट्वेल्थ फाइनेंस कमीशन आया, उसने बोला कि भाई सारी स्टेट को अलाउ कर दो, जो भी चाहे आप बैंक से लोन ले रहे हो या लायबिलिटी है कुछ भी है, उसका कुछ अमाउंट इधर ही डालते रहो, ठीक है। उसके बाद देखते हैं फीचर इसके जो इंपॉर्टेंट है प्रीलिम के लिए, कि ये ना ही consolidated fund ना ही पब्लिक अकाउंट के अंदर जाएगा। आपको ऐसी स्टेटमेंट आ जाती है वहाँ पे ये पूछा जाता है कि ये consolidated fund के अंदर रखा जाएगा, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है जी। और दूसरी बात कि ये सिर्फ लोन रिडेम्पशन के लिए ही यूज़ होगा, ऐसा नहीं कोई और काम आप कर लो इसे, ठीक है। और कितना होगा, वन टू थ्री परसेंट है, ठीक है जी। और ये इसको एडमिनिस्ट्रेट कौन करता है, central account section of RBI Nagpur, ठीक है जी। अभी एट प्रेजेंट ट्वेंटी थ्री स्टेट्स ने ऑलरेडी जो सेटअप कर दिया ये consolidated sinking fund. So I hope कि आपको ये समझ आया होगा, छोटा सा कंसेप्ट था लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि न्यूज़ के अंदर भी है। So this is all about for today, thank you very much.